हेलो एवरीवन, आज है 25 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Aurobindo Pharma के बारे में। देखिए चार सौ अट्ठारह रुपए का ये शेयर है और आज भी यहाँ पर गिरावट है और पिछले लंबे समय से ये टूट रहा है, बिखर रहा है। अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट अपने हाई से 60% तक ये टूट चुका है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Aurobindo Pharma को लेकर कि भैया चल क्या रहा है, इतनी गिरावट क्यों है और ये संभल आखिर क्यों नहीं रहा है। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चार सौ अट्ठारह रुपये का शेयर है Aurobindo Pharma का और पिछले एक महीने में हम देखें तो साढ़े चार परसेंट की गिरावट है। अब तक ये संभल रहा था, ठीक है, लेकिन आज एक झटके में टूट गया। हालांकि आज बाजार भी बहुत गंदे तरीके से टूटा है, तो यहाँ पर भी बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली गई है। एक साल में अगर हम देखें तो पिछले एक साल में Aurobindo Pharma के शेयर में बत्तीस परसेंट की भयंकर गिरावट है और ग्राफ अगर आप देखो तो कुछ खास अच्छा नहीं है, लगातार टूट रहा है। अगर लगा भी कि थोड़ा बहुत संभलने की कोशिश करे, सपोर्ट बना रहा है, तो ये और ज्यादा टूट गया। देखिए लंबे समय से ये साढ़े चार सौ रुपए के आसपास बना हुआ था, लेकिन अभी टूट गया वापस से। अगर तीन साल की बात करेंगे तो पिछले तीन साल में Aurobindo Pharma का जो शेयर है उसमें सोलह परसेंट जितनी गिरावट है और गिरावट काफी बड़ी है यहाँ पर। और हम पांच साल की बात करें तो पांच साल में, हालांकि कोविड के वक्त अगर आप देखोगे दो हज़ार बीस में कोविड में, तो Aurobindo Pharma का जो शेयर था ये साढ़े तीन सौ रुपए तक गया था कोविड जैसे बुरे हालातों में भी, लेकिन वहां से संभल कर ये हजार रुपए से भी ऊपर चला गया था, एक हजार बाईस रुपए तक गया था। लेकिन अपने हाई से ये इतना टूट रहा है, इतना टूट रहा है कि अगर कोविड वाला भी भैया रिकॉर्ड तोड़ दिया तो बहुत गंदे हालात हो सकते हैं इनके। और हालांकि वहां तक जाता हुआ नजर भी आ रहा है, आ, लेकिन चांसेस थोड़े से कम है कि कोविड में जो लो बनाया था उतना ये लो बना दे दोबारा। लेकिन प्रॉब्लम पता है कंपनी में क्या है? प्रॉब्लम यह है कि भैया प्रमोटर्स पे बड़े एलिगेशंस लगे हुए हैं और जब ये एलिगेशंस लगे थे मैंने वीडियो बनाकर आपको अपडेट भी किया था, उसके बारे में मैंने कहा था कि ये टूट सकता है, अभी भी संभलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। और आज भी अगर आप देखो तो ये लगातार टूट ही रहा है, गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल ही रही है। Aurobindo Pharma के बारे में अगर हम देखें तो Aurobindo Pharma का अगर हम मैक्सिमम ग्राफ भी उठा के देख लें तो हालांकि एक बहुत बड़ी तेजी हमें देखने को मिली थी साल दो हज़ार बाईस से, इवन दो हज़ार तेईस के शुरुआत में सौ रुपए से भी कम कीमत का ये शेयर था और जो भागना शुरू किया था इसने कि बहुत तेजी बनी, पूरा तीन साल तक ये दौड़ता रहा था, कहीं पे ये रुका नहीं और सौ रुपए से भी कम कीमत का शेयर नौ सौ रुपए तक चला गया था। उसके बाद लंबे समय तक कंसोलिडेट किया, कोविड में काफ़ी बड़ी गिरावट आई, वापस से बाउंस बैक किया और अभी वापस इतनी बड़ी गिरावट दिखा रहा है कि अगर ये कोविड, अगर ये साढ़े तीन सौ रुपये से नीचे अगर चला गया ना तो ये बना देगा पिछले छः या सात, सात या आठ साल का सबसे बड़ा लो बना सकता है ये, क्योंकि ये इतना नीचे कभी नहीं गया है, ठीक है। कोविड ही ऐसा वक्त था जब ये चार सौ रुपये के नीचे गया था, वरना इससे पहले दो हज़ार ते-, पन-, दो हज़ार चौदह से पहले कभी ये चार सौ रुपये तक के नीचे नहीं गया हुआ है।
तो ये बहुत बड़ी गिरावट आप कह सकते हो यहाँ पर के देखने को मिली है। ऐसी गिरावट हम पहले भी देख चुके हैं और उम्मीद करेंगे कि दोबारा यहाँ से रिकवर भी कर जाए। Aurobindo Pharma large cap share जरूर है, पच्चीस हजार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम बहुत कम है, तेईस लाख के आसपास का ही वॉल्यूम्स देखने को मिल रहा है। और प्रॉब्लम है कि कंपनी के रेवेन्यू कम हो रहे हैं, प्रॉफिट्स कम हो रहे हैं। इनका रेवेन्यू 5,700 करोड़ का रहा है लास्ट सितंबर क्वार्टर में, जो इससे पहले 6,200 करोड़ हुआ करता था। मतलब रेवेन्यू में आठ परसेंट की गिरावट है। प्रॉफिट इनका 409 करोड़ का है, जो पहले 520 करोड़ का हुआ करता था और इससे पहले 700 करोड़ तक का भी हुआ करता था। तो बहुत बड़ी इनकी गिरावट प्रॉफिट में भी है, इक्कीस बाईस परसेंट जितनी गिरावट आप कह सकते हो कि देखने को मिली है। शेयर होल्डिंग के बारे में बात करें उससे पहले अगर हम देखें डिविडेंड के बारे में, तो डिविडेंड पे जरूर कर रहा है। अभी पिछले साल इसने आपको साढ़े चार रुपये का डिविडेंड भी पे किया था। Aurobindo Pharma देखा जाए तो फार्मा ग्रुप की काफ़ी अच्छी कंपनी आप मान सकते हो, लेकिन अभी इनके दिन अच्छे नहीं चल रहे हैं। और इसीलिए according to money control user भी अगर आप देखो तो पैंतीस परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदारी करो। और इतना ही नहीं, कंपनी में अगर आप इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी भी देखोगे तो लगातार बिकवाली के ट्रेड्स पिछले कुछ महीनों में नजर आए हैं हमें, प्रमोटर ग्रुप की तरफ से भी, प्रमोटर की तरफ से भी। तो लगातार बिकवाली के ट्रेड्स नजर आए हैं। और इतना ही नहीं, अगर हम इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स देखें तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई है कि दिसंबर क्वार्टर के नतीजे कब आएंगे, लेकिन रेवेन्यू जो अब तक इंक्रीज हो रहे थे अब वो डिक्रीज हो रहे हैं। दो हज़ार इक्कीस में इनका रेवेन्यू चौबीस हज़ार सात सौ करोड़ था, बाद में वो तेईस हज़ार पाँच सौ करोड़ रहा। अभी भी अगर आप देखोगे तो इनका जो रेवेन्यू है वो पाँच से छः हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है, जो कि ग्रोथ की तरफ इशारा नहीं कर रहा है। इतना ही नहीं, इनके प्रॉफिट पर भी अगर हम नजर करें तो प्रॉफिट में बहुत बड़ी तेजी थी कोविड के वक्त, तो भैया हाहाकार मचाया था इन्होंने। तकरीबन तकरीबन इनका प्रॉफिट पाँच हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ था, बाद में डिक्रीज होकर दो हज़ार छह सौ पचहत्तर करोड़, करोड़ के आसपास रहा, लेकिन अभी ये और कम होगा क्योंकि अभी लास्ट क्वार्टर में इनका जो रेवेन्यू रहा है वो चार सौ करोड़ के आसपास का रहा है, जो कि बहुत कम है। इनको एटलीस्ट प्रॉफिट में बढ़ोतरी दिखानी पड़ेगी। एटलीस्ट दिसंबर के जो रिजल्ट्स आएंगे वो अच्छे आना ज़रूरी है, अगर नहीं आते हैं तो भैया और गिरावट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो यहाँ से। Aurobindo Pharma देखा जाए तो परफॉर्मेंस कुछ खास अच्छा नहीं रहा है, काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस रहा है इसका। पिछले एक साल के अंदर बात करो या पिछले पाँच साल की बात करो, परफॉर्मेंस लगातार डिक्रीज वाला ही रहा है इनका। इवन कोविड में जिस प्राइस पे था उसके आसपास पहुंचने ही वाला है बहुत जल्दी ये। इतना ही नहीं, कंपनी में देखा जाए तो पी रेशो हालांकि सस्ता है, नाइन पॉइंट सेवेंटी का है, महंगा नहीं कह सकते। सेक्टर पी थर्टी फोर का है और सेवेंटी फोर परसेंट एनालिस्ट कह रहे हैं कि खरीदारी करो यहाँ पर। देखिए मेरी क्या रिकमेंडेशन है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे जरूर बताऊंगा, लेकिन पहले शेयर होल्डिंग पे नजर करें तो प्रमोटर के पास fifty one point eighty three percent की होल्डिंग है, लेकिन दिक्कत यह भी है कि प्रमोटर की तकरीबन eight point thirty seven percent की होल्डिंग गिरवी भी है। इसको अगर मैं सितंबर से कंपेयर करूं तो सितंबर में इनकी जो पहले होल्डिंग जो थी वो seven point seventy four percent की गिरवी थी, अभी वो बढ़ चुकी है, मतलब और ज़्यादा शेयर इन्होंने गिरवी रखे हैं।
8.34% अब गिरवी हो चुके हैं। म्यूचुअल फंड की 7.50% की होल्डिंग है। डोमेस्टिक की बात करें तो 7.61% है। म्यूचुअल फंड्स ने बिकवाली करी है। जो होल्डिंग पहले म्यूचुअल फंड की 8.96% हुआ करती थी, अब वो घट के 7.50 पर आ चुकी है। डोमेस्टिक की 7.61% की होल्डिंग वो भी घट चुकी है, 7.39%। एफआईएस ने खरीदारी करी है, 21.40% की होल्डिंग बढ़ के 22.32 पर आ चुकी है। रिटेल और अदर्स की बात करें तो 10.96% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 9.03% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखिए, देखा जाए तो कंपनी काफ़ी स्ट्रांग ज़रूर है, ठीक है, लेकिन अभी न्यूज़ इनके लिए कुछ अच्छी नहीं आ रही है। इनकी जो कुछ दवाइयाँ हैं वो फेल हो रही है यूएस मार्केट में। इसके अलावा प्रमोटर के ऊपर बहुत बड़े एलिगेशंस लगे हुए थे, जिसकी वजह से भी डेंट लगते हुए हमें नज़र आए। लेकिन मैं यही कहूँगा कि Aurobindo Pharma कंपनी तो एक अच्छी कंपनी है और कोविड के वक्त अगर आप देखोगे तो ये आपको तकरीबन साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास मिल रहा था। तो मुझे लगता है कि एटलीस्ट उतना नीचे नहीं जाना चाहिए, एटलीस्ट इसको एक सपोर्ट मिलना चाहिए, साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये की रेंज में एक सपोर्ट मिलना चाहिए। वहाँ पर कुछ वक्त इसको बिताना चाहिए और उसके बाद शायद हो सकता है कि तेज़ी भी दिखाना शुरू कर दे। अगेन मेरी इस प्राइस पे खरीदारी की रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन अगर चार सौ रुपये के नीचे जाता है Aurobindo Pharma का शेयर तो रिस्क लेने लायक लेवल ज़रूर बन जाएगा वहाँ पर। लेकिन साथ में खरीदारी करी है तो बने रहो, बेचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक चीज़ ये भी कहूँगा कि अभी ये थोड़ा सा रिस्की है, क्योंकि जाहिर सी बात है कंपनी न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है, कंपनी के जो प्रमोटर्स थे उनके ऊपर एलिगेशंस भी लगे हुए थे, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर है। इनके जो कुछ प्रोडक्ट ड्रग्स आप कह लो वो कहीं ना कहीं थोड़े से फेल कर रहे हैं, तो वो एक यहाँ पर खबरें भी चलती हुई नज़र आती हैं। तो ये सारी खबरें थोड़ी सी नेगेटिव ज़रूर है, लेकिन मुझे लगता है कि स्ट्रांगली बाउंस बैक यहाँ पर आना चाहिए एक लेवल के बाद, ये कंपनी ख़राब तो नहीं है। और अगेन इनके दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स भी काफ़ी अहम रोल प्ले करेंगे। अगर नतीजे अच्छे आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नतीजे अच्छे नहीं आते हैं तो शायद फर्दर करेक्शन भी आपको देखने को मिल सकता है। तो यही आपको करना चाहिए कि थोड़ी सी क्वांटिटी अगर चार सौ रुपये के नीचे जाता है तो थोड़ी सी क्वांटिटी आप उठा सकते हो, बाकी की एक बार नतीजे आए उसके बाद फैसला करना सही रहेगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Aurobindo Pharma के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.